This video is not made for kids.
Hello and welcome everyone. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास 8 का synthetic fibres and plastic, लेकिन उससे पहले जरा एक छोटी सी कहानी देखते हैं। अरे भैया, क्या आपकी शॉप के अंदर रेड कलर की टी शर्ट्स हैं? हाँ बिल्कुल है मोटू लाल, तुम्हारे साइज की भी है। ये देखो, ये है पॉलिस्टर की टी शर्ट सिर्फ 200 रुपीज़ की। ये है पॉलिस्टर और कॉटन की टी शर्ट सिर्फ 300 रुपीज़ की। और ये है कॉटन की टी शर्ट, ये है 500 रुपीज़ की। अरे भैया, इन सब के प्राइस में इतना ज़्यादा फ़र्क क्यों है, ज़रा ये तो बताइए। अरे क्या तुमने क्लास 8 का चैप्टर नहीं पढ़ा, synthetic fibres and plastic? उसे पढ़ लो, समझ में आ जाएगा। जाओ घर पर और मन्नू भैया से पढ़ो वो चैप्टर। क्लास सेवेंथ के अंदर हमने एक चैप्टर पढ़ा था फाइबर टू फैब्रिक। उसके अंदर हमें पता चला था कि जो हमारे क्लोथ्स होते हैं they are made up of fibres. अब या तो वो नेचुरल फाइबर्स के बने होते हैं या फिर आर्टिफिशियल फाइबर्स के। तो इसी चैप्टर के अंदर हम पढ़ने वाले हैं उन आर्टिफिशियल फाइबर्स के बारे में। इन आर्टिफिशियल फाइबर्स को हम लोग सिर्फ क्लोथ्स के लिए यूज़ नहीं करते, और भी बहुत सारी घर की चीज़ों के लिए इस्तेमाल करते हैं। और इन आर्टिफिशियल फाइबर्स को हम लोग बोलते हैं Synthetic Fibres, यानी कि मैन मेड फाइबर्स जिन्हें इंसानों ने बनाया है। सर इंसानों ने कैसे बनाया है? With the help of chemicals. अब ये जो Synthetic Fibres होते हैं ये जनरली कैसे बने होते हैं? Like a chain of small units. मतलब क्या है, आप ये माला देख रहे हो मोतियों की, it is necklace of beads. तो आप ये देखो जो छोटे छोटे मोती हैं, जब ये बहुत सारे मोती एक साथ कंबाइन हो रहे हैं तब हमारा एक नेकलेस बन रहा है, माला बन रही है, ठीक है। इसी तरीके से जब बहुत सारे छोटे छोटे मोनोमर्स कनेक्ट होते हैं इन Synthetic Fibres, तो वो बनाते हैं पॉलीमर, एक बड़ी सी चीज़, ठीक है। इसी तरीके से आप ये भी देख सकते हो, पेपर क्लिप्स की हमने बहुत बड़ी चेन बना दी है। ये देखो, एक पेपर क्लिप जब जुड़ी है बहुत सारी और पेपर क्लिप से, तो उसने क्या बना दी, एक लंबी सी चेन। इसी तरीके से बहुत सारे मोनोमर्स जुड़ के क्या बना देते हैं, पॉलीमर्स को। तो इस तरीके से कुछ Synthetic Fibres का स्ट्रक्चर होता है। सर ये स्ट्रक्चर कैसे दिखता है इन माइक्रोस्कोप? जनरली सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं जिस सिंथेटिक फाइबर के बारे में, उसका नाम है रेयॉन। रेयॉन को हम लोग आर्टिफिशियल सिल्क भी बोलते हैं। तो आपने देखा होगा कुछ इस टाइप का क्लॉथ जनरली सिल्क का होता है हमारे घर पे। अब लोगों के घर पे रेयॉन का भी देखने को मिल जाता है। अब ये जो रेयॉन है ये बिल्कुल रिजेंबल करता है सिल्क को अपीयरेंस के अंदर।
इसका टेक्सचर भी सिल्क की तरह है, ये शाइन भी सिल्क की तरह करता है, इसी वजह से हम लोग इसे आर्टिफिशियल सिल्क बोलते हैं। लेकिन सर सिल्क के होते हुए भी हमें रेयॉन की ज़रूरत क्यों पड़ी? सिंपल सी बात है, पुराने ज़माने के अंदर चाइना ने डिस्कवर करा था किसको? सिल्क को। और चाइना ये नहीं बताता था कि आखिरकार वो सिल्क को कैसे डिस्कवर कर रहा है, कैसे बना रहा है। हमें अब तो पता है कि सिल्क कैसे बनता है with the help of silk worms, लेकिन चाइना ने ये सीक्रेट किसी के भी साथ शेयर नहीं करा था पहले। इस वजह से सिल्क पहले ज़माने में गोल्ड से भी महंगा बिका करता था। सिर्फ और सिर्फ राजा या फिर अमीर लोग सिल्क को यूज़ करा करते थे। लेकिन नाइनटीन सेंचुरी के ख़त्म होते होते साइंटिस्ट ने बहुत ज़्यादा मेहनत करी और फाइनली आर्टिफिशियल सिल्क बना दिया, मतलब एक ऐसी चीज़ जो कि सिल्क जैसी ही दिखती थी। लेकिन इस चीज़ को उन्होंने बनाया था with the help of wood pulp. इसको क्या करा था इन्होंने? केमिकली ट्रीट करा था, केमिकल्स की हेल्प से इन्होंने बनाया था इसे। और ये जो था आर्टिफिशियल सिल्क यानी कि रेयॉन, ये काफ़ी ज़्यादा सस्ता था जो सिल्क था उससे। तो इस वजह से जो आर्टिफिशियल सिल्क यानी कि रेयॉन था वो बहुत फेमस हो गया और लोगों ने इसे खरीदना शुरू कर दिया। आजकल हम लोग रेयॉन को कॉटन के साथ भी मिक्स करते हैं to make bed sheets. Sir mix कैसे करते हैं? हम हाफ कॉटन ले लेते हैं, हाफ रेयॉन ले लेते हैं, तो इस तरीके से दोनों को मिक्स करके कोई चीज़ बना देते हैं। और हम लोग इसे वुल के साथ मिक्स करके कारपेट्स भी बनाते हैं। अब बात करते हैं नायलॉन की। ये इस टाइप की नायलॉन की रोप्स आपने मार्केट में ज़रूर देखी होंगी, लेकिन ये नायलॉन की ही क्यों होती हैं, कॉटन की क्यों नहीं होती? ठीक है, देखो कॉटन की इस वजह से नहीं होती क्योंकि कॉटन नायलॉन जितना स्ट्रांग नहीं होता। जो नायलॉन की रोप्स होती हैं इनको हम लोग रॉक क्लाइंबिंग के लिए भी इस्तेमाल करते हैं क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, लाइट वेट, साथ ही में वाटर रेजिस्टेंट होती हैं, मतलब कि वाटर प्रूफ होती हैं, ना ही इनके ऊपर पानी का कुछ असर होता, तो इस वजह से हम लोग इन्हें यूज़ करते हैं। फिश नेट्स बनाने में भी यूज़ करते हैं, टेंट्स बनाने में यूज़ करते हैं। तो मेन रीज़न इनका यही है कि ये क्या होती हैं, स्ट्रॉन्ग होती हैं, इलास्टिक होती हैं और वाटर रेजिस्टेंट होती हैं, मतलब कि वाटर को एब्जॉर्ब नहीं करती और जल्दी से सूख भी जाता है नायलॉन। तो यूजेस ऑफ नायलॉन, क्लोथ्स बनाने के लिए यूज़ करते हैं हम लोग, पैराशूट्स के लिए भी यूज़ करते हैं, रोप्स के लिए भी यूज़ करते हैं, रो, रॉक क्लाइंबिंग के लिए जो रोप्स होती हैं उनके लिए भी यूज़ करते हैं, टूथ ब्रशेज़ के लिए भी यूज़ करते हैं, कार की जो सीट बेल्ट्स हैं वो भी जनरली नायलॉन की ही बनी होती हैं, टेंट्स हो गए वो भी नायलॉन के होते हैं, कर्टन्स भी आजकल नायलॉन के आ रहे हैं और स्लीपिंग बैग्स भी नायलॉन के आ रहे हैं। सर ये सारी बात तो ठीक है, लेकिन आपके लिए क्वेश्चन ये है कि why is nylon made from used for making parachutes. Parachutes बनाने के लिए नायलॉन का इस्तेमाल क्यों होता है? अभी अभी हमने ये रीज़न डिस्कस करा है, आप फटाफट बता सकते हो कि नायलॉन क्या होता है, बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट, पॉलिस्टर। पॉलिस्टर को देखते हैं हम लोग, तो पॉलिस्टर जो है ये आसानी से रिंकल नहीं होता। देखो ये होते हैं रिंकल, गुजले हुए कपड़े, और ये होते हैं which the clothes which are not wrinkled. तो ये क्या है, ये रिंकल लेस होता है, रिंकल फ्री होता है, इसके अंदर आप ऐसे निशान नहीं देख सकते। ये जो पॉलिस्टर है it is made of two words, poly जिसका मत, मतलब होता है मैनी, और इस्टर का मतलब होता है केमिकल, बहुत सारे केमिकल से मिलकर ये बना है। तो दो टाइप के कॉमन पॉलिस्टर होते हैं, एक होता है टेरिलीन और एक होता है पीईटी। ठीक है, पॉलिस्टर का यहीं पर हमारा जो कंसेप्ट है वो खत्म होता है। अब समझते हैं व्हाट आर ब्लेंडेड फाइबर्स और इनके एग्जाम्पल क्या है। देखो ब्लेंडेड फाइबर्स के अंदर हम लोग क्या करते हैं, दो फाइबर्स को लेते हैं और उन्हें मिला देते हैं। जैसे अगर मैं पॉलिस्टर की बात करूं तो अगर मैं सिर्फ और सिर्फ पॉलिस्टर की मार्केट के अंदर जाकर टी शर्ट बाय करता हूं, परचेज करता हूं, तो it will be of 200 rupees. यहीं पर अगर मैं परचेज करता हूं पॉलिस्टर प्लस कॉटन की टी शर्ट तो वो मिलेगी मुझे 300 रुपीज़ की, और प्योर कॉटन की टी शर्ट मिलती है 500 रुपीज़ की। तो अब आपको पता है कि कॉटन है ना हमारी स्किन के लिए थोड़ा अच्छा होता है, तो प्रेफर करा जाता है कि आप कॉटन के क्लोथ्स पहनो। लेकिन जो लोग 500 रुपीज़ की इतनी महंगी कॉटन की टी शर्ट नहीं परचेज कर सकते वो क्या कर सकते हैं, उनके पास एक ऑप्शन है कि वो मिक्स वाली, मतलब 50% जिस टी शर्ट के अंदर पॉलिस्टर हो और 50% जिस टी शर्ट के अंदर कॉटन हो, उसको वो यूज़ कर सकते हैं। तो ब्लेंडेड फाइबर्स क्या होते हैं, simply blended fibres are formed by mixing natural and synthetic fibre. Polyester is often used in the blended fibres. For example polywool, जब हम लोग पॉलिस्टर और वुल को मिक्स कर देते हैं तो पॉलीवुल बन जाता है। पॉलीकोट कब बनता है, जब हम लोग पॉलिस्टर और कॉटन को मिक्स कर देते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या बनाया था, पॉलिस्टर प्लस कॉटन, तो क्या बन गया था, पॉलीकोट। टेरीकोट, जब हम लोग टेरीलीन और कॉटन को मिक्स कर देते हैं तो क्या बन जाता है हमारा, टेरीकोट। अब बात करते हैं पॉलिस्टर के यूजेस की। देखो पॉलिस्टर जो है वो सिर्फ और सिर्फ कपड़ों के यूज में ही नहीं आता, वो और भी चीज़ों के इस्तेमाल में आता है। जैसे कि फिल्म्स, फिल्म्स जो होती है ना आपकी, जिसके अंदर रिकॉर्डिंग होती है फिल्म्स की, वो एक जो मटेरियल होता है उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं पॉलिस्टर को। मैग्नेटिक रिकॉर्डिंग टेप्स के लिए यूज़ करते हैं। जो सेल बोट्स होती हैं उनके लिए यूज़ करते हैं। जो फायर फाइटर होते हैं उन लोगों को जब वाटर होज की ज़रूरत पड़ती है, मतलब वो जो पानी निकालने वाली जगह होती है, चीज़ होती है, वो भी किस चीज़ की बनी होती है, पॉलिस्टर की बनी होती है जनरली। तो आई होप ये आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कंसेप्ट, और ब्लेंडेड फाइबर्स के बारे में भी आपको समझ में आया होगा। अब बात करते हैं आर्कलिक की।
आर्कलिक क्या है? आर्कलिक काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, लाइट वेट है, वार्म सिंथेटिक फाइबर है और ये कुछ वुल को ही रिजेंबल करता है। यूजेस ऑफ आर्कलिक। आर्कलिक को हम लोग यूज़ करते हैं हैट्स के लिए, स्कार्फ्स के लिए, ग्लव्स के लिए, स्वेटर के लिए, ब्लैंकेट्स के लिए और भी बहुत सारी होम फर्निशिंग फैब्रिक्स के लिए। Acrylic just like woollen clothes होता है, ठीक है। इससे हम लोग फर भी बना सकते हैं जो कि टॉयज़ या फिर फर एसेसरीज के काम में आते हैं। साथ ही में प्लास्टिक या फिर पेंट भी बन सकता है आर्कलिक एसिड से। अब करेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं Synthetic Fibres के? मतलब अभी तक जिन भी Synthetic Fibres के बारे में पढ़ा, मैन मेड फैब्रिक्स के बारे में पढ़ा, उनकी क्या क्वालिटी है। यहाँ पर देखो नायलॉन, रेयॉन, इन सब के बारे में हमने अभी अभी पढ़ा है। तो देखते हैं एक बार इनके करेक्टरिस्टिक्स को। सबसे पहला जो करेक्टरिस्टिक है वो ये है कि दे ड्राई अप क्विकली, जल्दी से सूख जाते हैं, काफ़ी ड्यूरेबल होते हैं, मतलब ख़राब नहीं होते, काफ़ी सस्ते होते हैं, हर जगह आसानी से मिल जाते हैं और इजी टू मेंटेन। अगर आप देखोगे कॉटन और वुल को तो उनके लिए हमें अच्छे से मेंटेन करके रखने के लिए थोड़ा खर्चा करना पड़ता है, अच्छे डिटर्जेंट के अंदर वॉश करना पड़ता है, ड्राई क्लीन कराना पड़ता है, बट Synthetic Fibres की इतनी ज़्यादा केयर टेकिंग नहीं करनी पड़ती। लेकिन जो सबसे बड़ा नुकसान है Synthetic Fibres का वो ये है कि आप इन्हें किचन या किचन या फिर लेबोरेटरी के अंदर नहीं पहन सकते। क्यों नहीं पहन सकते? क्योंकि अगर ये फायर कैच करते हैं तो ये मेल्ट हो जाते हैं। ये देखो यहाँ पर हमने एक एक्सपेरिमेंट करा है, सिंथेटिक फाइबर को बर्न करा है, तो ये देखो कैसे मेल्ट हो गया है। अब जिसकी भी स्किन से ये चिपक जाएगा उसको काफ़ी ज़्यादा पेन होने वाला है। तो इसी वजह से हम लोगों को सजेस्ट करा जाता है कि Synthetic Fibres को किचन और लैब के अंदर ना पहने। अरे अरे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ तो तुम करना ही भूल गए, फटाफट वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सब्सक्राइब के साथ में ज्वाइन का बटन होगा, उस पर क्लिक करके आप मेंबर भी बन सकते हो। अब मेंबर बनने के क्या बेनिफिट है और मेंबरशिप क्या चीज़ है? मेंबरशिप पेड है और मेंबर बनने के आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं जो आपकी पढ़ाई में बहुत हेल्प करेंगे। एक तो आपके डाउट्स फटाफट क्लियर कर दिए जाएंगे अगर आप मेंबर बनते हो। एक्सक्लूसिव लिंक मिलने वाला है आपको नोट्स का, जिन नोट्स से हम लोग पढ़ा रहे हैं वीडियोस के अंदर वो आपको मिलने वाले हैं। सैंपल पेपर्स मिलने वाले हैं। अब ये जो सैंपल पेपर्स हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी पूरी एग्जाम के लिए प्रैक्टिस हो जाएगी अगर आपने इन सैंपल पेपर्स को सॉल्व कर लिया। और इन सैंपल पेपर्स की हेल्प से ही आप 95 प्लस स्कोर कर सकते हो। और भी बहुत सारे बेनिफिट हैं, लेकिन अब हम आगे अपने वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। अब हम पढ़ने वाले हैं Plastics के बारे में। Plastics जैसे Synthetic Fibres के अंदर हमने देखा था पॉलीमर वाला पूरा चेन टाइप जो बनी हुई थी, इसी तरीके से Plastics के अंदर भी होती है। लेकिन यहाँ पर या तो लीनियर होगी या फिर क्रॉस लिंक्ड यूनिट्स होंगी। जैसे देखो लीनियर का मतलब एक बॉक्स होगा, फिर बॉक्स होगा, फिर बॉक्स होगा, फिर बॉक्स होगा, या फिर कुछ इस तरीके से क्रॉस लिंक्ड, एक दूसरे से जुड़े हुए बॉक्सेस स्ट्रेट लाइन के अंदर। तो प्लास्टिक का स्ट्रक्चर माइक्रोस्कोप के अंदर देखोगे तो कुछ इस तरीके से दिखता है। प्लास्टिक को हम लोग रिसाइकल कर सकते हैं, रीयूज कर सकते हैं, कलर कर सकते हैं, मेल्ट कर सकते हैं, रोल कर सकते हैं, शीट्स के अंदर और भी बहुत सारी चीज़ें प्लास्टिक की हम लोग कर सकते हैं। वायर्स भी बना सकते हैं। वायर्स का जो बाहर वाली कवरिंग होती है वो प्लास्टिक की ही बनी हुई होती है। तो आप देखो कितनी सारी चीज़ें हमारे घर के अंदर, चेयर्स देखें, बकेट देखें, ग्लास देखें, टॉयज़ देखें, हर चीज़ प्लास्टिक की है। लेकिन प्लास्टिक भी दो टाइप की होती है। एक होती है थर्मोप्लास्टिक, वो वाली प्लास्टिक जो कि हीट करने से अपनी शेप चेंज कर लेती है, डिफॉर्म हो जाती है। जैसे हम इसे हीट करेंगे ये अपनी शेप चेंज कर लेगी, आसानी से हम इसे बेंड भी कर सकते हैं। एग्जाम्पल है पॉलीथीन एंड पीवीसी। तो ये क्या होती है? ये होती है हमारी थर्मोप्लास्टिक की बनी हुई चीज़ें। फिर आती है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, सेट हो जाती है ये, ठीक है, मतलब कि ये दोबारा से इसकी शेप चेंज नहीं हो सकती। देखो नाम के अंदर ही पता चल रहा है हमें, थर्मोसेटिंग सेट हो गई है, ठीक है, it cannot change its shape again. तो यहाँ पर मैंने हाईलाइट कर दिया, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का। तो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक को हम लोग दोबारा से मोल्ड नहीं कर सकते, इसकी शेप को चेंज नहीं कर सकते बाय हीटिंग। अगर हमने चेंज करने की कोशिश करी इसे हीट करके तो क्या हो जाएगी, ये टूट जाएगी या ख़राब हो जाएगी, बेंड नहीं हो सकती है इजीली। एग्जाम्पल क्या है इसका, बेकलाइट और मेलामाइन, ठीक है। आप देखो एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर स्विच बोर्ड्स हो गए, ठीक है, और जो हमारे कुछ, आ, कुछ जो प्लेट्स वगैरह होती हैं वो भी इसी मटेरियल की बनी हुई होती हैं। यहाँ पर एक क्वेश्चन निकल के आता है कि why are handles of pan made from plastic. अब देखते हैं कितने बच्चों को इस सवाल का जवाब पता है। थोड़ी देर में मैं इसका आंसर बताने वाला हूं, लेकिन जिनको भी पता है वीडियो को पॉज करके फटाफट कमेंट करो आंसर। तो plastic as a material of choice की बात करते हैं। देखो प्लास्टिक जो है वो काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट होता है, बहुत हल्का होता है। दूसरा इसका प्राइस भी बहुत सस्ता होता है, तो सस्ते में मिल रहा है, हल्का है, और क्या चीज़ है, स्ट्रेंथ भी काफ़ी अच्छी है, ईजिली हम लोग हैंडल कर सकते हैं, बच्चा बच्चा प्लास्टिक को यूज़ कर सकता है, कोई भी बच्चा आसानी से, ठीक है। और प्लास्टिक की एक और गुड क्वालिटी है कि नॉन रिएक्टिव है, ये जो है ना रिएक्ट नहीं करता किसी के साथ जल्दी। जैसे अगर हम लोग बात करें तो देखो मेरे घर के अंदर पहले किस चीज़ के पाइप थे, आयरन के पाइप थे फॉर वाटर। तो देखो उनकी कंडीशन क्या हुई कि after some time due to rust, जो रस्ट थी उसकी वजह से क्या हुआ कि कम्प्लीटली ये डैमेज हो गए, देखो ख़राब हो गए, करोड़ हो गए। आसपास जो एयर प्रेजेंट थी, वाटर प्रेजेंट था, उसने रिएक्ट करा और इन पाइप्स को ख़राब कर दिया और रिएक्शन हो गया आयरन का उनके साथ। लेकिन फिर मैंने यूज़ करे प्लास्टिक के पाइप्स, और प्लास्टिक के पाइप्स कभी भी ख़राब होने का नाम ही नहीं लेते। क्यों नहीं लेते? क्योंकि ये रिएक्ट ही नहीं करते वाटर या एयर के साथ। तो आराम से हम लोग इन्हें यूज़ कर सकते हैं कितने भी समय के लिए। और आजकल ज़्यादातर आप देखोगे तो जो वाटर की फिटिंग है that is done using plastic pipes. Why? अब आपको रीज़न पता है, because it is non reactive, it does not react. Poor conductor of heat and electricity होता है। अगर आप प्लास्टिक से हीट या इलेक्ट्रिसिटी पास करने की कोशिश करोगे तो वो पास नहीं होगी। That mean, that means it is a poor conductor of heat and electricity. अभी ऊपर ये जो क्वेश्चन पूछा था पैन वाला, इसका आंसर यहीं पर है। देखो जब भी हम लोग पैन को हीट करते हैं तो ये हीट ट्रांसफ़र हो जाएगी इसके हैंडल तक, अगर हमने मेटल का ही इसका हैंडल छोड़ा तो। Why? Because metals are good conductor of heat and electricity. इनसे आसानी से बिजली या फिर हीट पास हो जाती है मेटल से। लेकिन यहीं पर हमने पीछे प्लास्टिक का हैंडल लगा दिया। अब हैंडल लगाने की वजह से आगे हीट ट्रांसफ़र होगी ही नहीं, तो हम लोग आसानी से इस हैंडल को पकड़ सकते हैं और ये हैंडल भी क्या रहेगा, ठंडा। So that is why handles जो होते हैं वो पैन के प्लास्टिक के बने हुए होते हैं। अब प्लास्टिक के यूजेस देख लेते हैं। देखो बहुत सारी जगह पर प्लास्टिक का यूज़ होता है। मतलब अगर हम लोग आज लिस्ट करने बैठे तो शायद दो दिन तो मैं आपको यही बताने में लगा दूंगा कि कितनी सारी जगह पर यूज़ होता है। बहुत सारे जो फूड मटेरियल्स होते हैं उनको स्टोर करने के लिए भी हम लोग किसका यूज़ करते हैं, प्लास्टिक का। ठीक है, it is widely used in various industries for making a variety of household articles. घर का बहुत सारा सामान हमारा प्लास्टिक का बना हुआ होता है। अच्छा, आप अभी भी नोटिस करोगे अपने आसपास बहुत सारी चीज़ें जो होंगी वो प्लास्टिक की बनी हुई होंगी। हेल्थ केयर इंडस्ट्री के अंदर काफ़ी ज़्यादा प्लास्टिक का यूज़ होता है for making syringes, threads, stitching wounds. Doctor के जो ग्लव्स होते हैं वो भी प्लास्टिक के होते हैं, और भी बहुत सारे जो मेडिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं वो प्लास्टिक के होते हैं। तो मतलब जो डॉक्टर्स यानी कि हेल्थ केयर इंडस्ट्री होती है वहाँ पर प्लास्टिक का बहुत ज़्यादा यूज़ है। फायर रेजिस्टेंट प्लास्टिक है वो यूज़ करी जाती है for coating on the fireman suit. जो फायरमैन के सूट होते हैं उनके ऊपर फायर रेजिस्टेंट प्लास्टिक भी लगाई जाती है। इसलिए लगाई जाती है क्योंकि प्लास्टिक क्या है, bad conductor of heat and electricity है। हीट और इलेक्ट्रिसिटी से पास नहीं होगी तो फायरमैन को कुछ हीट और इलेक्ट्रिसिटी से फ़र्क ना पड़े। अच्छा, अगर प्लास्टिक और एनवायरनमेंट की बात करें तो देखो प्लास्टिक जो है वो एनवायरनमेंट के लिए एक बहुत बड़ा थ्रेट है। इतनी अच्छी अच्छी बातें अभी प्लास्टिक की सुनी, लेकिन ये थ्रेट कैसे है, मुश्किल कैसे है? क्योंकि ये नॉन बायोडिग्रेडेबल है। बट नॉन बायोडिग्रेडेबल क्या होता है अभी समझेंगे। देखो प्लास्टिक को डिस्पोज करना मतलब कि ख़त्म करना एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। सबसे पहले समझते हैं कि बायोडिग्रेडेबल चीज़ें क्या होती हैं। वो चीज़ें जो कि डिकम्पोज हो जाती हैं थ्रू नेचुरल प्रोसेस, यानी कि बैक्टीरियाज की हेल्प से जो चीज़ डिकम्पोज हो रही है उसे बायोडिग्रेडेबल बोलते हैं। समझते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कैन ली, उसके अंदर हमने ऐड करा बनाना पील, अच्छे से मिक्स कर दिया इसको सॉइल के साथ। आफ्टर सम टाइम मैंने नोटिस करा कि ये जो बनाना पील है ये गायब हो गई, मतलब एक हफ्ते के अंदर ये बनाना पील गायब हो गई। बट ये गई कहाँ पर, मैं इसी कंफ्यूजन में रहा। फिर मुझे पता चला कि इसको बैक्टीरियाज ने खा लिया है, और यही होता है बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, जो कि कुछ समय के अंदर अपने आप खत्म हो जाए, नेचुरली डीकम्पोज हो जाए। डीकम्पोज मतलब कि खत्म होना। और नॉन नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस कौन से होते हैं जो कि नेचुरली डीकम्पोज नहीं होते, जैसे कि प्लास्टिक।
देखो प्लास्टिक की अगर मैं बात करूँ तो यही अगर एक्सपेरिमेंट हम प्लास्टिक के साथ करेंगे, प्लास्टिक की बॉटल को हमने यहाँ पर रख दिया और अच्छे से सॉइल के साथ मिक्स कर दिया, तो इवन आफ्टर टेन डेज वो ऐसे के ऐसे रहेगी, इवन आफ्टर हंड्रेड डेज वो ऐसी रहेगी, और इवन आफ्टर हंड्रेड ईयर्स, थाउजेंड ईयर्स ऐसी की ऐसी ही रहेगी। So it is a non biodegradable waste. Example क्या है? प्लास्टिक के बैग्स हो गए, मेटल्स हो गए, ये सब क्या है हमारे example of non biodegradable waste. तो आखिरकार जो प्लास्टिक है उससे इन्वायरमेंट के अंदर पॉल्यूशन कैसे होता है? देखो प्लास्टिक से इन्वायरमेंट के अंदर पॉल्यूशन ऐसे होता है कि जब भी हम लोग प्लास्टिक को बर्न करेंगे, जैसे कि हमने कोशिश करी कि प्लास्टिक अब ख़त्म तो हो नहीं रहा नेचुरली, तो हम इसे बर्न कर देते हैं। तो बर्न करा तो ऐसा ब्लैक कलर का स्मोक निकलेगा जिसकी वजह से पूरे इन्वायरमेंट के अंदर क्या हो जाएगा, पॉल्यूशन हो जाएगा। तो इसी वजह से जो प्लास्टिक है इट इज़ नॉन बायोडिग्रेडेबल और टॉक्सिक फ्यूम्स, ऐसा ब्लैक कलर का धुआं निकलता है प्ला, प्लास्टिक से, टॉक्सिक फ्यूम्स होते हैं ये, जो कि हमारे पॉल्यूशन फैला देते हैं हमारे इन्वायरमेंट के अंदर। अब हम लोग क्या करें कि प्लास्टिक का जो यूजेज है उसे क्या करें, कम से कम करें, अवॉइड कर दें। इसी तरीके से हम लोग अपने एनवायरनमेंट को बचा सकते हैं। नहीं तो अगर इसी तरीके से हम प्लास्टिक का यूज़ करते रहे तो कुछ समय के अंदर अर्थ के ऊपर ह्यूमन बीइंग से ज़्यादा प्लास्टिक ही प्लास्टिक होगा। तो प्लास्टिक को यू रिड्यूस करना चाहिए हमें, सबसे पहले तो यूज़ करना प्लास्टिक का, अवॉइड करना चाहिए कि हम लोग प्लास्टिक का इस्तेमाल करें। रीयूज़, रीयूज़ का मतलब क्या है, जैसे कि बहुत सारे बच्चे मार्केट के अंदर जाते हैं, वहाँ से वाटर बॉटल या फिर कोल्ड ड्रिंक की बॉटल्स परचेज़ करते हैं, उन्हें यूज़ करा एक बार और फेंक दिया। ऐसा नहीं करना चाहिए। उन बॉटल्स को आप घर पे लेकर आओ, अच्छे से वॉश करो और उसको आप अपना वाटर ड्रिंक करने के लिए यूज़ कर सकते हो। रिसाइकल भी करवा सकते हो आप प्लास्टिक को, किसी कंपनी को दे सकते हो, या या फिर आप रैग पिकर जो कबाड़ी वाले होते हैं उन्हें दे सकते हो, वो इस प्लास्टिक को ले जाएंगे और रिसाइकल कर लेंगे। फिर है रिकवर, हम लोग रिकवर भी कर सकते हैं। जो प्लास्टिक ऐसा ख़राब हो रहा है उसको हम लोग दोबारा से रीयूज़ कर सकते हैं। जैसे एक बच्चा था मेरी क्लास का जिसको मैंने ये चीज़ समझाई, तो उसने क्या करा कि वो अपने प्लेग्राउंड में गया स्कूल के और जो भी बॉटल्स थी उन सबको रिकवर कर लिया, जितनी भी प्लास्टिक की ख़राब बॉटल्स थी, और उन सब बॉटल्स को कट कर करके उसने बहुत ही अच्छा कुछ आर्टिस्टिक चीज़ बनाई थी जिसके अंदर ट्रीज़ वगैरह को प्लांट कर सकते हैं हम लोग। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, आप भी कर सकते हो रिकवर प्लास्टिक को। और यहीं पर हमारा जो ये चैप्टर है ये फिनिश होता है। आई होप स्टूडेंट्स आपको काफ़ी अच्छे से चैप्टर समझ में आया हो। इस चैप्टर के अगर आपको सैम्पल पेपर और नोट्स चाहिए तो आप क्या करो, मेंबर बन जाओ फटाफट। अब मेंबर बनने का ये बेनिफिट है कि जो सैम्पल पेपर और नोट्स हैं ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी हैं। So thank you for watching, see you in the next video, bye bye till then.